हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome back my channel TargetTeacherJob। मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल TargetTeacherJob में। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन को प्रेस कर लीजिए, जिससे हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों चलिए देखते हैं BEd द्वितीय वर्ष का चतुर्थ प्रश्न पत्र, जनसंख्या शिक्षा एवं पर्यावरण शिक्षा। तो दोस्तों इसके अंतर्गत हम देखेंगे आज का लेक्चर नंबर ट्वेल्व। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, जनसंख्या शिक्षा का तात्पर्य, जनसंख्या वृद्धि को प्रभावित करने वाले कारकों की विवेचना कीजिए। ये आपका सिद्धार्थनगर यूनिवर्सिटी 2019 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। इसी तरह का दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, जनसंख्या वृद्धि को प्रभावित करने वाले कारकों की विवेचना कीजिए। ये आपका सिद्धार्थनगर यूनिवर्सिटी और डीडी यूनिवर्सिटी दोनों में ही 2018 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। और इसी तरह का और भी क्वेश्चन देखते हैं, जनसंख्या शिक्षा का क्या तात्पर्य है, जनसंख्या वृद्धि को प्रभावित करने वाले कारकों की विवेचना कीजिए। ये भी आपके सिद्धार्थनगर यूनिवर्सिटी 2019 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो दोस्तों इस, इस लिहाज से ये जो क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जा रहा है। तो चलिए उत्तर देखते हैं, जनसंख्या वृद्धि को प्रभावित करने वाले कारक। किसी भी देश में जनसंख्या को निश्चित करने वाले प्रमुख कारक जन्म दर और मृत्यु दर। मतलब किसी भी देश की जो जनसंख्या है उसको निश्चित करने वाले जो कारक हैं, सबसे बड़ा कारक जो है वो है जन्म दर और मृत्यु दर। भारत में जनसंख्या के पश्चात सार्वजनिक स्वास्थ्य सेवाओं में अत्यधिक वृद्धि हुई तथा सार्वजनिक स्वास्थ्य उन्नत होने से मृत्यु दर तो कम हुई है, परंतु जन्म दर कम न होने से जनसंख्या वृद्धि तेजी से हो रही है। जनसंख्या वृद्धि को प्रभावित करने वाले निम्न कारक प्रमुख हैं। पहला, सामाजिक कारण। जनसंख्या वृद्धि में सामाजिक कारण समुचित रूप से प्रभावशाली होते हैं। इसके अंतर्गत हम निम्न बातों को रख सकते हैं। नंबर वन है, नंबर वन का आ देखते हैं हम लोग, संयुक्त परिवार। संयुक्त परिवार में सदस्यों की सुरक्षा रहती है, मतलब संयुक्त परिवार जो होता है उसमें हर सदस्य की सुरक्षा होती है। सामूहिक आय से सदस्यों की आवश्यकताओं की पूर्ति होती है, मतलब जो हर कोई जो जितना कमाते हैं उसी हिसाब से सदस्यों की आवश्यकताओं की पूर्ति होती है। बच्चों का लालन पालन का बोझ माँ बाप पर नहीं पड़ने के कारण परिवार सीमित रहने की ओर ध्यान आकृष्ट नहीं होता है। नंबर बा देखते हैं, बाल विवाह। भारत में अनेक जातियों तथा धनी मनी परिवारों में बाल विवाह की प्रथा है। कम आयु में शादी होने से पुनरुत्पादन काल अधिक लंबा रहता है और संतानोत्पत्ति की संभावनाएं भी अधिक रहती हैं। नंबर सात देखते हैं, निरक्षरता। निरक्षरता से अंधविश्वास बढ़ता है। यही कारण है कि भारत में अनेक व्यक्ति बच्चों को ईश्वरीय देन मानते हैं, जन विरोध की ओर ध्यान ही नहीं देते। अनेक धर्मों में संता संतति निरोध धर्म विरोधी कर्म माना जाता है, मतलब बच्चों को बच्चों का जन्म ना देना एक धर्म विरोधी कर्म माना जाता है। इससे स्वच्छंद संतानोत्पादन को बल मिलता है और वो जनसंख्या में वृद्धि होती है। इसका दा देखते हैं विधवा विवाह। विधवा विवाह अभी कुछ ही समाजों में प्रचलित है, परंतु फिर भी इसमें संतान उत्पन्न की संभावनाएँ अधिक रहती हैं, जिससे जनसंख्या वृद्धि होती है। तो चलिए देखते हैं भारत में तीव्र जनसंख्या वृद्धि के कारण क्या क्या हैं। इसमें आपका संयुक्त परिवार, बाल विवाह, निरक्षरता और विधवा विवाह। उसके बाद आर्थिक, प्राकृतिक, धार्मिक, परिवार नियंत्रण विधियों के और उपयोग के प्रति उदासीनता और मनोवैज्ञानिक कारण। चलिए देखते हैं आर्थिक कारण क्या है। इसमें हम लोगों ने देख लिया संयुक्त परिवार, बाल विवाह, निरक्षरता और विधवा विवाह। अब हम देखते हैं आर्थिक कारण। वाडिया और मर्चेंट का विचार है कि जहाँ जीवन में कुछ दांव पर ना लगा हो तो वहाँ बालक का जन्म अतिरिक्त आय का साधन होता है, क्योंकि परिवार की अल्प आयु की वृद्धि के लिए उसे कम आयु से ही काम पर लगाया जाता है। इस कथन का प्रत्यक्ष रूप से अनेक समाजों, विशेषकर पिछड़े और गरीब तबके के लोगों में देखते हैं। इस तरह का मतलब जो कार्य है, जहाँ पे बच्चे कम उम्र से ही काम पे लगा दिए जाते हैं, वो छोटे और जो पिछड़े समाज हैं या पिछड़े वर्ग के लोग हैं उनमें देखने को मिलता है। इनके परिवार में अधिक सदस्य इसलिए पैदा किए जाते हैं जिससे इन्हें काम करने वाले व्यक्ति अधिक मिले तथा आय अधिक हो। इनका जीवन स्तर तो कम होता ही है और अधिक सदस्य होने से परिवार के संपत्ति आदि बंटवारे की समस्या इतनी अधिक प्रभाव प्रभावी नहीं होती है। गरीबी के कारण रूखा सूखा भोजन मिलता है, मनोरंजन के कोई साधन नहीं होते हैं, अंत अंत अतः संतानोत्पत्ति ही अधिक होती है, इसकी प्रजनन शक्ति भी अधिक होती है। नंबर तीसरा देखते हैं प्राकृतिक कारण क्या है। भारत की जलवायु गर्म है, अतः यहाँ बच्चों में कम उम्र में ही प्रजनन परिपक्वता आ जाती है। यही कारण है कि जब ठंडे देशों में लड़कियाँ शादी योग्य होती हैं तब तक भारत में लड़कियों के दो बच्चों लड़कियाँ जो हैं दो बच्चों की माँ बन जाती हैं। नंबर फोर देखते हैं धार्मिक कारण क्या है। हिंदुओं में पुत्र प्राप्ति को बहुत महत्व दिया गया है। मृत्यु के उपरांत दाह संस्कार, श्राद्ध आदि के लिए पुत्र आवश्यक है। अविवाहित रहना भी ठीक नहीं माना जाता है। कन्या का विवाह करना हिंदुओं में महान पुण्य का कर्तव्य के रूप में मानते हैं। मुसलमान तथा ईसाई धर्मों में जन्म नियंत्रण को विरोधी मानते हैं। ये सभी तथ्य जनसंख्या की वृद्धि को बढ़ाते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे हिंदू समाज में लोग धार्मिक कर्मकांडों पे ज़्यादा विश्वास करते हैं और अगर एक लड़का उन्हें एक लड़के की उन्हें परम आवश्यकता होती है, मतलब किसी भी कर्मकांड को करने के लिए लड़का ही चाहिए, तो ये सारे जो उनके रीति रिवाज हैं वो सब क्या हैं, जनसंख्या की वृद्धि करते हैं। नंबर फाइव देखते हैं, परिवार नियंत्रक विधियों के प्रयोग के प्रति उदासीनता। भारत में बढ़ती हुई जनसंख्या के प्रति तीव्र गति का कारण परिवार नियंत्रण विधियों के प्रयोग के प्रति जनसामान्य की अरुचि तथा उदासीनता, मतलब वो परिवार नियंत्रण करने में उदासीनता दिखाते हैं। जिन देशों में परिवार नियोजन के तरीकों को व्यापक रूप में अपनाया गया, उन देशों में प्रजनन दर की अभूतपूर्व कमी आई है। नंबर सिक्स देखते हैं मनोवैज्ञानिक कारण। अधिक संतति की चाह किसी सीमा तक भारतीय परिवारों की सुरक्षात्मक मनोवृत्ति का परिणाम भी है। मतलब लोगों को ये लगता है कि जितना परिवार रहेगा उतनी ही ज़्यादा सुरक्षा रहेगी। अधिक संतान अधिक सुरक्षा। उम्र की दहलीज लांघते हुए तथा वृद्धावस्था की कागार पर खड़े भारतीय दंपतियों को एक पुत्र से संभवतः असुरक्षित हो जाने पर उनकी वृद्धावस्था की लाठी न बन पाने का भय सताता है। अतः वह अधिक पुत्र संतति प्राप्त कर इस भय से मुक्ति चाहते हैं। एक एक बेटा काम नहीं आएगा तो दूसरा आएगा। इन कारणों के अतिरिक्त अशिक्षा, जन्म निरोधक साधनों की जानकारी का अभाव, अविवेकपूर्ण मातृत्व की जनसंख्या वृद्धि में सहायक होते हैं। तो दोस्तों इस तरह के तमाम ऐसे कारण हैं, अशिक्षा है और जन्म निरोधक साधनों की जानकारी का भी अभाव है, तो ये सारे कारण होते हैं जिससे जनसंख्या में वृद्धि होती है। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर लीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और हमसे जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच. जय हिंद।